चुatie फिर्टर अज मिल्टी बनाकर दिखाऊंगे यह देख़्िए हमारी थोड़ी थोड़ी उए बची हुई है तो मैं इससे आपको उतन बनाकर दिखाऊंगे बहती प्यार इजाइन है और यह मैं दो बच्चे के लिए बनाऊगे तो मैं पहले इस से फंदे डाल कर दिखाऊंगी यह देखे मैंने यह असी फंदे 84 फंदे डाल कर हमने यह बॉडर बना लिया है मैं इसी शुरुआत करती हूं उसके बाद में दूसरे कलर लगांगी तो यह देखे है तो देखे अब मैं इसको इन सलाईयों से आगे बनाऊंगे यह गले वाली सलाईयां हैं दोनों तरफ जिनकी नौक होती है यह देखे तो यह मैंने दस नंबर पर ही बॉर्डर बनाया हुआ और यह सलाईयां भी हमारी दस नंबर की ही हैं तो अब यहां पर मैं फंदों को डिवाइट करूंगे पहले मैं फ्रेंट प्रेंट के लेती हूं तो इस तरह से पहले में 12 फंदे बनाऊंगे 84 फंदे है तो चार फंदे हमारे जाली के लिए है जो हमारी चार जगे जालियां पड़ेंगी बाकी 80 फंदे के हमने डिवाइट करने हैं दो चार छे आठ दस ग्यार है और एक बार है अब आगे धागा करके यहां पर एक जाली डालूंगी तो यह फंदा हमारा हो गया जाली बाला तो इसके इस फंदे के दोनों तरफ हमने जाली डाल लिया तो एक जाली यह पड़ गई दूसरा आगे यह धागा हमने किया और फिर हमने 12 फंदे बना लेने हैं यह हो गए हमा शे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तो देखिए, यह हो गए हमारे फ्रेंट, तो अब मैं यहाँ पर निशान लगा लूँगे, अब यहाँ से यह बाजू शुरू होगी, तो आठ फंदे पहले, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, फिर हमने आगे धागा करके, यहाँ पर एक फंदे पर जाली डालने है, तो इस फंदे के दोनों तरफ जाली डालूँगी, आगे तो फंदा करके, फिर आठ फंदे हमने लेने हैं, तो यह 16, 17 फंदे हमारे बाजू के हो गए, 4, 5, 6, 7, 8, फिर यहां पर हम निशान लगाएंगे, अब बैक पॉर्चन के 12 फंदे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, फिर जली, फिर बारे फंदे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चादा, सोला, और एक, सत्रा, यह हमारे बाजू के फंदे बच गए, आठ फंदे के बाद फिर जाली डालूँगी, तीन, चार, पांच, छे, साथ, सौरी, इसमें हमने गले की सलाईयां लगानी थी, तो देखे, मैं इधर से इन फंदों को एक, एक, पॉर्शन के अलग, लग सलाईयां लगा लेते हूं, क्योंकि हमने एक साथ, एक साइट से ही बनाना है, अब यहां से दूसरी सलाईयां लगाऊंगी, तो हमें यह निशान लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमें सभी फंदे अलग-अलग रखने हैं, क्योंकि हमें गुलाई में बनाना है, तो इसलिए हमें चार सलाईयां लगानी पड़ेंगे, यह देखिए, अभी यहां से यह तीसरी सलाईयां, इस तरह से दो चार छे साथ आठ फिर यहां से जाली, फिर दूसरी जाली और अब हमारे आठ फंदे रहें दो चार छे आठ यह देखिए जाली पड़ गई, आठ फंदे बना लिए, एक बार यह सलाईयां जुड़ जाएंगी फिर बनाने में परिशानी नहीं होगी, यह देखिए इस तरह से, अब हमने यहां से बनाना है, इस तरह से देखिए, यह हम बाद में सिलाई लगा देंगे, क्योंकि यह हमने सिंगल सिलाई पर फंदे डाले हुए थे, इस तरह से, और इस तरह से हमने यह बनाना है, सोटर, देखिए इस तरह से हमने बनाना है, इस तरह से लगा देखिए, अपने बार फंदे बना लिया है, इसके बाद यह जाली जो है, इसको भी हमने बुल लेना है, अब यह जो बीच का फंदा है, जिस पर हमने जाली डाली थी, तो हमने इसी पर ही जाली डालते रहना है, तब यह तो हमारे इधर फंदे बढ़ेंगे, यह देखिए, इसी की फंदे के आसपास हमें जाली डाल लिया है, और जो जाली का फंद इसको हमने सिधा बना लेना है तो अभी पहले हमने बारे फंदे लिये थे अभी ये तेरे फंदे हो गए और एक जाली का थोड़ी लंबाई बढ़ जाएगी तो हमारी सलाईयां भी सैट हो जाएगे यह देखे बाजू के आठ फंदे थे हमारे अब नव फंदे हो गए एक फंदा मारा यहां जोड़े गया है अब एक फंदा यहां पर बढ़ेगा एक दो तीच चार पांच छे सात आठ नौ अब फिर जाली डालनी है पिर एक जाली और इधर भी अमारे नो फंदे हो गए इसी तरह हमने इस तरह गोल गोल बनाते जाना है सिदा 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 हमने पलट के उल्टा नहीं बनाना है तो जितनी हमने लंबाई रखनी है बगल तक उतना हमने इसको बना लेना है बगल कोबाने लेरा बना उतना है क्थरो जितना है आपर कोबाते सिदा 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 स्वाड़ी टारावेर जा ओाना है झाल झाल देखी फ्रेंट्स हमारा यह इतना बन गया है यह हमारी जालिया पूरी हो गई है यह मैंने 30 जाली डाली है तो यहां पर हमने फ्रेंट में 12 फंदे 12 और 12 यानि कि 24 और एक यह वला फंदा 25 फंदे रखे हुए थे आप हमारे यह 30 इधर बढ़ गए 30 इधर बढ़ गए क्योंक 13 और 30 यानि 85 फंदे हो गई है एक पूर्शन में है और यह है बाजू तो इसमें 17 फंदे थे और 60 फंदे और बढ़ गए है तो यह 77 हो गए है बाजू गए तो इसी तरह से यह फ्रेंट वह बैकल और यह दूसरी बाजू अब यह फंदे ज़्यादा है तो मैं अब अच्छे से नहीं दिखा पाऊंगी यह देखे इस चारों पूर्शन एक साथ बन गई है अब आगे क्या करना है वो आप आपने ध्यान से देखना है तो मैंने यह निशान लगाई हुए है बाजू का फिर यहां से फ्रेंट फिर बाजू और फिर बैक तो इसी तरह से हमने निशान लगा लेने है तो आप देखिए मैं पहले फ्रेंट बनाऊंगे आगे का पॉर्शन दोनों सेम ही है आगे का कही है यह पीछे का दोनों सेम है तो एक एक करके आप बनाऊंगे तो आप बिल्कुल दिहान से देखिए कैसे करना है अब मैं सिंगल सलाई ले लूँगे इस धागे को मैं कट कर दूंगे क्यांकि हमने अब दूसरा धागा लगाना है इस धागे को नहीं यहां से जाइन करना है तो दिखिए इसको हम काट लगा लेंगे यह मैंने कोल वाली सिलाईया लगाई हुई है यह देखे है कि पहले हमने गले वाली लगाई हुई थी तो उसमें सभी फंदे नहीं आ रहे थे इस तरह से यह देखे है पहले हम एक फंदा बनाएंगे यह आप दो ले लीजिए दो से भी हो जाएगा इस तरह से फिर हम इसको पलटके दोनों को फिर उल्टा बना लेंगे वैसे एक की एक फंदा जुड़ेगा तो मैं एक की एक जोड़ती हूं फिर आपको कभी परिशान ही हो इस तरह से एक फंदा सीधा बनाया उसी को हमने उल्टा बना लिया अब देखे अब इसको तो बनाना ही बनाना है अब इसके साथ एक फंदा और जोड़ना है इस तरह से यह देखे दो होगे फिर इन दोनों को उल्टा बना लोंगे यह दो होगे अब तीसरा फंदा लोंगे इस तरह से फिर उसको उल्टा बना लोंगे तो इस तरह से हमने एक एक फंदा लेकर जाना है यहां तक जाली तक और दोनों तरब से बुनना है सीधा भी और उल्टा भी इस तरह से एक फंदा और ले लिया फिर उल्टी साइट से भी बना लिया इस तरह से एक फंदा और ले लिया यह देखे एक एक करके जोड़ते जाएंगा है प्रॉण तरह से जाएंगा है झाली प्रॉण प्रॉण फिर एक वन्दा लेलोंगे तो देखे मैं सभी फंदों को यहां तक बना लेते हूँ देखे फ्रेंट्स हमारा यह जाली तक हमने बताया था तो यहां तक हमारे कम्प्लीट हो गई है फंदे यह देखे इस तरह से तो यहां तक हमारा एक पॉर्शन होता है तो अभी आदे फंदे बने हैं एक पॉर्शन के जाली तक अब दूसरी तरफ से हमने इधर से बनाना है अब इधर से बनाके लाना है तो मैं यह इस सलाई में फंदों को भर लूँगे क्योंकि बहुत जादे सलाईयां लगाओ तो बनाया नहीं जाता है इसलिए मैं इसी सलाई में फंदे भर लेते हूं और इसी तरह बनाना है जैसे मैंने यह वाला बनाया है एक एक फंदा करके जब इधर के सभी फंदे बन जाएंगे तो हमरा एक पॉर्चन तयार हो जाएगा यहां से अब देखें यहां से शुरू करूंगे अब देखें इधर यह बाजू के फंदे रह गए और यह वाले इसके पॉर्चन के तो अब इसको हम इस तरह से बनाएंगे एक पंदा बना लिया फिर एक फंदा बना लियां फिर इसको कलटके तीन फंदो को सीधा बना लोगे फिर एक पंदा ले लिया और चार पंदे बना लिया इसी तरह बस एक पंदा को बढ़ाते जाना है इस तरह से बनाना मींस वैसे नहीं बढ़ाने है आमने पंदे पंदे इस तरह से जैसे अब चार हैं चार बुन लिए यह चार हो गए अब पांच हो गए इस तरह से जैसे हमने इधर बनाया था यह वाला पूर्शन आइसे इधर को बढ़ाते जाना है फिर एक ले लिया और फिर सीधा बुल लिया है फिर एक लुल लिया है इसी तरह है एक एक बनाते हुए हमने यहां तक बना लेना है यह मैंने दोने तरब से फंदे पूरे कर लिया है यह देखें इस तरह से दोने तरब से बन गया है अब यह यहां पर सभी फंदे पूरे हो गए है तो अब मैं सीधा सीधा सभी फंदो को बना लूँगे यह देखें यहां से बना लूँगे सभी फंदे एक साथ बनाते जाऊँगे सीधे तरब से सीधा ूऋट तरब से उन्टा बनाते हुए जे थिपने लम्बाई रखनय मै to turn को उत्री बनाऊँगे यह देखे इस तरह ऐसे उल्टा सीधा बनाते हुए मैं देख एधे दूसरा पॉर्शन बना रखा है यह देखिए इस तरह से यह सिलने के बाद सही हो जाएगा अभी आपको लग रहा होगा अलग सा कुछ यह देखे इस तरह से अब मैंने यहां से मैं बना रही हूं तो यहां से इतना बना के फिर मैंने बॉडर बनाना है क्योंकि बहुत बड़ा सोटर नहीं बनाने है दो साल के बच्चे का सोटर है तो यह मैंने इतनी इसकी लंबाई रख्ये होई है तो इसी तरह मैं इसको पूर कर लूँगी देखे हमारा यह बन के त्यार हो गया है यह बोडर भी बना लिया है और इस तरह से हमने पंदे बंद कर दिया है कि अद Nur Anas regarding warmth to see back to go back in truth रेवल यह बहुत है यह देखे box के हम्ने पंदे बना लिया है पाजुके हैं जैसे मैंने पंद्ने में बताई एक बार मैं आपको फिर एक बार पेट करवा दूं कि कैसे करना हैं कि यह देखे हमने पूरा कर लिया है तो अब हम इधर से लगाएंगे उनको इधर से तो आप चाहें तो दूसरी सलाई में लेले नहीं तो इसी सलाई में आप इस तरह से फंदों को ले सकते हैं कि इस तरह से अब हमने यहां से उन लगानी है क्योंकि हमने यह इधर सफेद उन से बनाए हुए हैं तो मैं इधर सफेद उन लगाऊंगी अब मैं इसको निकाल देती हूँ इस तरह से आप दिखें मैं एक बार आपको फिर रिपीट करवा दूँ कि आगे कैसे बनाना है पहले आपने एक फंदा बनाया और इसको सीधी तरब से एक बार फिर बुल लिया इस तरह से फिर सलाई को गुमाएंगे और दो फंदे वाइट बनाएंगे एक दो फिर इसको सीधे दरब से सीधा बनाएंगे अब यह बाजू के फंदे हैं तो इस में हमने बॉर्डर पे कितने रखने हैं तो उस impress से हमने आगे क्या करना है कि हाँपर हमने कहीं कहीं पर दो फंदे एक साथ लेने हैं तो कैसे लेने हैं यह देखिए दो फंदे यह वाले बना लिए जो हमने पहले बनाई थे इस तरह से आप हमने यहां पर इस तरह से दो का एक कर देना है यह देखिए यह दो का एक करके बनाना है तो जैसे अगर हमारे यहां पर 35 फंदे इधार हैं 35 फंदे इधार हैं तो हमने यह कम करने हैं बॉर्डर पे आपने 42 या 44 पंदे इस से जादा नहीं रखने होंगे तो जितने हमने रखने हैं हमने वहां पर बीच बीच में दो का एक करना है इसी सलाई में बुनते हुए अब देखें इसको हम सीधी तरब से बना लेंगे और फिर उल्टी तरब से अब इस बार हम स greedy फंदा लेंगे तो हमें छोड़ छोड़ के बनाना है कहीं दो बार सिंगल ले या त एक बार डबल ले लिया जिस्ते कि हमारे फंदे कं हो जाएंगे अब एक फंदा हमने ले लिया फिर इसको सीधी तरब से बनाएंगे इस तरह से फिर दो बार सिंगल ही लेंगे उसके बाद फिर दो का एक करेंगे यह देखी इस तरह से सिंगल लिया भी हमने फिर इसको पलट लेंगे फिर उल्टी से लाई कम्प्लीट करेंगे फिर एक कंदा फिर सीधी से लाई आपको यहां पर ध्यान से देखकर बनाना होगा फिर उल्टी से लाई अब यहां पर हम दो का एक लेंगे इस तरह से फिर सीधी से लाई फिर उल्टी से लाई फिर एक कंदा इस मेंजे इसी तरह हमने यह पूरे कंदे बना लेने हैं तो इधर हमने 22 फंदे रखे हुए हैं तो यहां पर हमने 22 फंदे रखने हैं बाकि बीच बीच में हमने 2 का एक 2 का एक करते जाना है यानि कि 44 फंदे हमारे बॉर्डर पर हो जाएंगे यह दिखें दोने तरब से हमारा यह बनके त्यार होगे हमारे सभी फंदे हमने बना लिया हैं अब यहां से मैं सीधा सीधा बनाऊंगी जितनी हमने लंबाई रखनी है उसके बाद बॉर्डर बनाऊंगे सभी फंदे एक साथ बनाऊंगे यह देखें जैसे मैंने अभी इसमें दिखाया था इस तरह से इसमें इतना बना के फिर हमने बॉर्डर बनाया है इसी तरह हमने बाजू में भी ऐसे ही बनाना है यह मारे फोटी फूर्डर फंदे हैं अगर आपको कम जादे करने हैं तो आप उसी हिसाब से यहां पर बनाएं यहां यहां पर भी साइट से भी जितनी लंबाई बढ़ानी है आप साइट से भी एक यह दो फंदे गटा सकते अजब खुम है यह देखें बॉर्डर हमारा बन गया है अब मैं इसको बंद करके फिस्सिल्के दिखाती हूं आपको स्वर्टर इस तरह से उल्टा है तो उल्टा बुनेंगे और फिर इसके उपर से निकाल देंगे इस तरह से सीधा है तो सीधा बुल लेंगे और फिर इसको निकाल देंगे मुझाती है तो बुल देंगे साथ है तो बुल देंगे कर दो देंगे काटके और यह मैं सिल्के दिखाते हूं इस तरह से यह देखें तो दिखिए यह सफेद हुन का जो बना हुआ है उसको हम सफेद हुन से सिलेंगे यहां से यहां तक और फिर यहां से यहां तक इस कलर से वहां थो नहीं धिखिए झालिव जा व। कि प्रवीम चая झालिवर है इस कंसर known कICE का डर बनाता है पुत गर से यह झालिवर यहां मान मान तो । कि यहां तक थिखिए मैं से और छ congr से यहां यहां नहां दगता हुन झाल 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 झाल